So hello guys, welcome to IT power. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं physics Wallah के full stack web development course के बारे में। इस वीडियो में मैं इस कोर्स का कंप्लीट रिव्यू करने वाला हूं और साथ ही में आपको इसमें बताऊंगा कि इस कोर्स का लैंग्वेज क्या है, सिलेबस क्या है, प्राइस क्या है, क्या-क्या फीचर इस कोर्स में आपको मिलते हैं और इस कोर्स की ड्यूरेशन क्या रहने वाली है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात ये भी बताऊंगा कि आपको physics Wallah का ये कोर्स परचेज करना चाहिए कि नहीं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। तो दोस्तों मैं यहाँ पर PW skill की वेबसाइट पे आ चुका हूँ और अब चलते हैं कोर्स वाले सेक्शन में। तो यहाँ पे आपको web development, data science, Java, C plus plus और फाइनेंस का कोर्स मिल जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम webdevelopment course का रिव्यू कर रहे हैं, तो हम webdevelopment course के बारे में जानेंगे। तो मैं यहाँ पे full stack web development course को ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों अभी इनका कुछ एक ऑफर चल रहा है जिसमें इसकी प्राइस और ज़्यादा कम कर दी गई है। तो अब इस कोर्स की कंप्लीट डिटेल्स को हम जान लेते हैं। तो दोस्तों ये कोर्स आपका दो लैंग्वेज में अवेलेबल है, पहला है आपका हिंदी, दूसरा है इंग्लिश। अगर आप इंग्लिश में कोर्स करना चाहते हैं तो इंग्लिश लैंग्वेज में कर सकते हैं, अगर आप हिंदी में करना चाहते हैं तो हिंदी में कर सकते हैं। हिंदी में थोड़ा-थोड़ा बीच में इंग्लिश यूज किया जाता है जिसको हम इंग्लिश बोलते हैं, तो उससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। तो दोस्तों सबसे पहले इस कोर्स के सिलेबस की बात कर लेते हैं। इस कोर्स में आपको क्या-क्या सिखाया जाएगा तो यहाँ पे देख लेते हैं। तो H T M L and semantic यानी एच टी एम एल फाइव, उसके बाद starting with C S S, C S S सिखाया जाएगा, टेम्पलेट पे वर्क करना सिखाया जाएगा, मोबाइल रेस्पॉन्स वेबसाइट डिजाइनिंग करना सिखाया जाएगा, गिट एंड गिटहब सिखाया जाएगा, जावा स्क्रिप्ट सिखाया जाएगा, ठीक है। उस, उसके बाद कंप्यूटर साइंस का बेसिक फंडामेंटल भी सिखाया जाएगा और डेटाबेस सिखाया जाएगा। डेटाबेस में एसक्यूएल और मोंगोडीबी सिखाया जाएगा इस कोर्स में। और उसके बाद नोड जेएस और एक्सप्रेस भी सिखाया जाएगा आपको, ठीक है। उसके बाद रिएक्ट भी सिखाया जाएगा और लास्ट में आपको एक फुल फ्लेज प्रोजेक्ट भी बनवाया जाएगा। तो एक कंप्लीट कोर्स है ये। तो ये सब कुछ सिखाया जाएगा इस कोर्स में आपको। फीचर्स क्या हैं इस कोर्स के ये देख लेते हैं। तो देखो full stack web development का सर्टिफिकेट मिलेगा आपको, सेल्फ पेस्ड लर्निंग यानी कि आपको प्री रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगी जिनको आप कभी भी देख सकते हैं, ठीक है। लाइव क्लास की बात करें तो लाइव क्लासेस भी होती हैं, कभी वीक में एक बार हो जाती है, कभी पंद्रह दिन में एक बार। लेकिन हाँ, डाउट सेशन की बात करें तो वीक में दो बार आपका डाउट सेशन होता ही है, लाइव डाउट सेशन होता है, जूम मीटिंग पर होता है वो डाउट सेशन। टू इयर्स का डैशबोर्ड एक्सेस मिल जाता है, यानी दो साल तक आप इस कोर्स को एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा आपको रिज्यूम बिल्डिंग में हेल्प करी जाएगी, करियर गाइडेंस दिया जाएगा, मॉक इंटरव्यूज़, उसके अलावा रेगुलर असेसमेंट वो तो मिलते ही हैं, रेगुलर असेसमेंट तो मिलते ही हैं, ये बात तो सच है एकदम। अब पीडब्ल्यू स्किल लैब क्या है इसको मैं आपको समझा देता हूँ अच्छे तरीके से। अब मान लीजिए आपके पास कोई हाई एंड पीसी नहीं है, ठीक है, या कोई लैपटॉप ऐसा नहीं है जिसमें इसमें हाई लेवल के सॉफ्टवेयर आप रन कर सको, जैसे कि आपका वी एस कोड हो गया, ठीक है। तो इन्होंने क्या किया गया है, आपके पास कोई बेसिक लैपटॉप या बेसिक कंप्यूटर है ना, तो आप उसमें भी इस कोर्स को आसानी से कर सकते हैं, प्रैक्टिकल इस कोर्स का इजीली कर पाएंगे। बस शर्त क्या रहेगी कि आपके कोर्स में कोई भी एक वेब ब्राउज़र रन होना चाहिए, चाहे वो फायरफॉक्स हो सकता है या फिर आपका गूगल क्रोम हो सकता है। तो आपको कोई अलग से सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस कोर्स की कंप्लीट जो ड्यूरेशन है वो है आपकी छः से सात मंथ में ये कोर्स आपका कंप्लीट होगा। तो देखो यहाँ पे ये लैब ओपन हो चुकी है, कुछ ऐसा देखो लैब वी एस कोड का आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, यानी गूगल क्रोम में ही एक तरीके से वी एस कोड रन कर पा रहे हैं आप। तो मैं अब यहाँ पे बताता हूँ कि ये कोर्स को मैं कितनी रेटिंग देना चाहता हूँ अभी तक के एक्सपीरियंस से, जितना अभी क्लासेस हुई हैं, ठीक है, अभी ज़्यादा नहीं, चौदह जनवरी से ये कोर्स स्टार्ट हुआ है क्लासेस इसकी, चौदह जनवरी से ही मैं इस कोर्स को कंटिन्यू कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ अपने एक्सपीरियंस से। तो आउट ऑफ फाइव में अगर इसको रेट करूँ तो मैं प्राइस के अकॉर्डिंग इसको रेट करूँ तो मैं इसको 4.5 रेटिंग दूंगा आउट ऑफ फाइव। अब ओवरऑल कोर्स की बात करें, जैसे कि अगर मैं प्राइस को साइड में रख देता हूं और हम स्किल की बात करते हैं, तो देखो फैकल्टी आपको जो मिलती है वो अच्छी फैकल्टी है, ठीक है। जो फैकल्टी यहाँ पे है वो भी अच्छी है, ठीक है। मैं फैकल्टी का नाम आप जानते ही होंगे, हितेश सर पढ़ाते हैं, अनुराग सर हैं और संकेत सर हैं। ये तीन टीचर हैं हमारे जो हमें webdevelopment जो हमें webdevelopment पढ़ाते हैं इस कोर्स में। हितेश सर की ज़्यादा क्लास नहीं होती हैं, लेकिन अनुराग सर और संकेत सर की रेगुलर क्लासेस होती हैं। अब देखो ऑनलाइन कोर्स की बात करें तो देखो यार कुछ ना कुछ कमी तो देखने को मिलती ही है, ये तो एक सच है, इस सच को पीडब्ल्यू भी नहीं जुटला पाया, ठीक है। जो सच्चाई है वो बता रहा हूँ आपको, कमियाँ तो होती हैं, जो प्रॉमिस किए जाते हैं वो तो हंड्रेड परसेंट नहीं मिलता है। यहाँ पे भी ऐसा ही है, हंड्रेड परसेंट तो वो चीज़ नहीं मिली है जो एक्सपेक्टेड कर रहे थे स्टूडेंट। मैं अकेला नहीं, काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं कि पीडब्ल्यू से सब कुछ हंड्रेड परसेंट सही मिलने वाला है, तो कुछ कमियाँ तो रहती ही हैं, लेकिन ओवरऑल अगर प्राइस को देख के करें तो बहुत बड़ा इस इन्वेस्टमेंट नहीं है और आपको सीखने को बहुत कुछ मिलेगा इस कोर्स में। अगर आप फ्रंट एंड डेवलपमेंट भी सीख जाते हैं इस कोर्स से, या बैक एंड डेवलपमेंट भी सीख जाते हैं, या दोनों ही सीख जाते हैं, तो आप समझ लीजिए आपका पूरा पैसा वसूल और आपकी पूरी मेहनत भी वसूल, ठीक है। webdevelopment course करना चाहते हैं, कम प्राइस में अच्छा कोर्स करना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए बेस्ट है, आप इस कोर्स को कर सकते हैं। अगर आपके पास ऑफलाइन कोर्स करने की अपॉर्चुनिटी है कहीं पे, अगर आप ऑफलाइन करना चाहते हैं, आप कर पा रहे हैं या कहीं से, तो ऑफलाइन बेस्ट है। ऑफलाइन तो बेस्ट है अभी तक, बट हाँ ऑनलाइन करना चाहते हैं, कम फीस में करना चाहते हैं, अच्छा कोर्स करना चाहते हैं, तो ये कोर्स आपके लिए बेस्ट है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.